जहें दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल में दोस्तों आज की वीडियो में मिले कर आए हैं आपके लिए सामन ज्यान का ओल्ड पेपर 2018 का जो भी MPGL परहरी परिक्षा की तैयारी कर रहा है तो भै इस वीडियो को पूरा अवस्य देखें जांकि बहुत ही मह सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन दबाएं और और पर क्लिक करें ताकि अल वीडियो की नोटिपिकेशन आप के हां तक पहुंचें ज्यादा से ज्यादा वीडियो को सेर करें और वीडियो को लाइक करना न भूलें और पीडियाप के लिए टेलिग्राम ग्रूप से जण MPGL प्रहरी बार्टसप ग्रुप से जुड़ने के लिए आप 90, 98, 60, 92, 99 इस नमबर पर जो है बार्टसप नमबर पर मेसेज करेंगे तो आपके पास MPGL प्रहरी बार्टसप ग्रुप की लिंक पहुंच जाएगी तो चलिए आज का अपने जो यहां पर फर्स्ट कॉस्चन है ब कर अफ्राटकबर को बढ़ाना हैं तो किस राज्जी ने यह जो है लांच किया है एक सन पंजाब दिल्ली गोबा या राजिस्थान तो अगर आपसे आंसर बनता है तो कमेंट में जरूँ बताएँ क्या होगा इसका राइट आंसर पंजाब यानि की बिकल्प नमबर एक याँ पर जो है राइट आंसर होगा पंजाब अंगला कॉस्चन है यहां पर कि निम लिखेते मैंसे किस चेत्र में केंदर सरकारद्वारा पारंपरिक अध्यों के उत्थान के लिए पूंजी की योजना को शुरू किया गया तो पूंजी की योजना को शुरू किया गया किरसी बी निर्माण या निर्माण या सुक्ष में लगू और मत्यम उद्योग तो क्या होगा राइट आंसर नमलेकत में से किस छेत्र में केंदर सरकार्द और पारं पर एक उध्योग के उध्थान के लिए पूंजी की योजना को शुरू किया है तो आपका राइट आंसर है सूप्ष में लगू मत्यम उध्यम आपका जो है आपका राइट आंसर होगा विकल्प नमबर चार अंगला कोश्चन है याँ पर की विज्ञान की संस्कृति के पिर बिक विघ्यान औरम पर एक लख पूरमें में ऊपचेस टरिये बिज्यान के अंतर या विज्ञान संग्रालाय शांस सेंस शिटी या विज्ञान नंगरी तो क्या होगा राइट आंसर कोस्चन नमबर 3 कमेंट में आंसर जरू पता है राइँ आंसर क्या होगा इसका इसका right answer है उपचेत्रिये विज्ञान के अंद्र उपचेत्रिये विज्ञान के अंद्र यान की बिकल्प नमबर एक आपका right answer होगा एंगला कॉस्चन है यहां पर कि दिसंबर 2017 में अफ्रिका में परवत किली मंजारों पर चड़ाई करने वाले प्रिथम भारती यह कौन है तो कौन है वह बताईए आंसर बनता है तो कमेंट में जरूबता है चार विकल्प आपके सामने है तो आपका राइट आंसर है मदू सूधन पार्टी तार आपका जो है राइट आंसर होगा विकल्प नंबर तीन आपका यहां पर जो है सही आंसर है अंगला कॉस्चन है कि भारत का प्रितम ओद्यों क्नीती बयान खालिस्तान जोम में जाना जाता है तो किस रूप में जाना जाता है तो आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर दो आपका राइट आंसर होगा dissol अंगला कोश्चन नमामी देवी नर्वदे सेवा यात्रा रोड मैप आयोजेत किया गया था तो कहां पर किया गया था होसंगाबाद, महिस्वर, बारबानी या अमरकंटक तो कौशन नमबर 6 का राइट आंसर बताना है चार विकल्प आपके सामने हैं क्या होगा राइट आंसर तो इसका जो र हाल ही में इलेक्ट्रिक ट्रेक्षन के साथ कोचिंग ट्रेनों को इटार्ची से खालिस्तान मार्ग पर कमिशन किया गया था तो क्या है राइट आंसर जबलपूर, रीवा, सत्ना या मानिक पूर, हाल ही में इलेक्ट्रिक ट्रेक्शन के साथ कोचिंग ट्रॉनो ट्रेनो को इटार्सी से खालिस्तार मार्ग पर कमिशन किया गया था तो आपका राइट आंसर है जबलपूर विकल्क नमबर एक आपका राइट आंसर होगा जबलपूर अंगला कोश्चन है आपर कि अंगला कोश्चन है कि पेहनिन सुलर पठार की सर्वोच्च चोटी अनाई मुडी नमलिकित में से किस पहाड़ी पर इस्तित है तो कौन सी पहाड़ी पर इस्तित है एस सर्वोच्च चोटी बताइए तो क्या होगा राइट आंसर तो आपका राइट आंसर है अन्ना मलाई पहाड़ी आपका राइट आंसर होगा विकल्क नंबर एक यहाँ पर राइट आंसर होगा अंगला कॉस्चन, ENVIS मद्द प्रदेश को ENVIS नोट के रोप में भारत सरकार के लिए मंत्रालाय दोरा इस्थापित किया गया था, तो क्या किया गया था? प्रत्वी विज्ञान मंत्रालाय या संखिकिये और कारिक्राम कारियन मंत्रालाय सामजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालाय या पर्यावरन बन और जलवायू परिवर्तन मंत्रालाय तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर्यावरन बन और जलवायू परिवर्तन मंत्रालाय विकल्प नमबर 4 आपका राइट आंसर होगा अंगला कॉस्चन है आपर की राष्टिये विकास परिशत के बारे में सही उत्तर की पहचान कीजिए तो इसमें जो सही उत्तर है वह कौन सा है कॉस्चन नमबर 10 का राइट आंसर बताना है तो इसमें जो सही उत्तर है वाय है इसे उन्नीस सो बाउन में गठित किया गया था विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर होगा अंगले कोश्चन है आपर कि भारत में चीता को पुनहा पेस कनने की रिपोर्ट के तहत मर्द प्रदेश में कौनसे इस्तल को प्रिक्त रूप से सफारिस किया गया है तो कौनसे इस्तल को बताने आपर बताईए नौरदेई अब्यारण या सिंगोरी अब्यारण पच्मनी अ तो यहां पर आपका राइट आंसर है नौरदेई अब्यारण यानि की विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर होगा अंगले कोश्चन है कि भारत ब्यत नाम दुरिपक्छिय से नभ्यास को मद्द प्रिदेश के किस्तान पर आयोजित किया गया था कहां पर जबलपुर में बोपाल में सागर में रेवा कोश्चन नमबर बारा का राइट आंसर वताइए क्या होगा इसका राइट आंसर फाय कौश्चन नमबर बारा तो इसका राइट आंसर है Wikiowalpur लुगुबाइ इंडिया Smart City Award 2018 के तहट खालिस्तान के लिए इनोवेटिव आइडिया पुरुषकार से सम्मानित किया गया था तो क्या है इसका राइट आंसर इसका राइट आंसर क्या है तो इसका राइट आंसर है एक इकरित कमान और नियंतरन के अंद्र ICCC आपका जो है राइट आंसर होगा विकल्प नंबर चार अंगल्या कोस्चन है कि मानस राष्टी उद्ध्यान किस राज्ज में इस्ते थे Most important question बताईए राजस्तान, गुजरात, असम या पंजाब Question number 14 का राइट आंसर Question number 14 का राइट आंसर क्या होगा कि मानस राष्टी उद्ध्यान किस राज्ज में इस्ते थे तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर असम असम आपका विकल्प नंबर तीन राइट आंसर होगा असम अंगले Question है कि उस राष्टपती का नाम बताएं जो संसद में एक बिल बापिस करने के लिए राष्टपती की सक्ती का उपियोग करने वाले पहले व्यक्ती थे तो कौन थे वह बताएं जाकर हुसेन या ज्यानी जेल से हैं या सरपली रादाकृष्णन या राजेंद प्रसाद Question नंबर 15 का राइट आंसर बताना है ज्यानी जेल से हैं आपका राइट आंसर होगा ज्यानी जेल से हैं विकल्प नंबर 2 अंगला कॉस्चन है कि जुलाई 2018 में सर्विया में आयोजेत 36 अंतराष्टिये 16 दस्तानी टूर्णामेंट में बॉक्सिंग में 16 पदक जीतने वाले पहले एथलीट का नाम बताईए तो कौन ते पहले एथलीट बताईए कॉस्चन नंबर 16 का राइट आंसर सोला का राइट आंसर है दिव्या पवार आपका जो है राइट आंसर होगा विकल्प नंबर 4 आपका सही आंसर है अंगला कोश्चन है आपर की उन उस्ताद का नाम बताईए जिनके सम्मान में पृति वर्स मैहर सतना में एक संगी समारोय का आयोजन किया जाता है तो बैकोन है उन उस्ताद का नाम बताईए जिनके सम्मान में पृति वर्स मैहर सतना में एक संगी समारोय का आयोजन किया जाता है तो आपका राइट आंसर है उस्ताद अलावद्दीन खान आपका जो है राइट आंसर होगा विकल्प नंबर 3 विकल्प नंबर 3 आपका राइ तो क्या होगा राइट आंसर राज्यों को अधिक बित्ये स्वायत्तिता प्रदान करना या राज्यसासन की अनुदार पिलनाली का जिरुन उत्दार करना या राज्यसासनों की प्रिसासनिक विकास और कानूनी संरचना को स्विवस्तित करना या राज्यसासनों पर राज् है विकल्प नमबर तीन आपका राइट आंसर होगा अंगला कोश्चन है कि मद्द प्रदेश के नम लिकत में से किस जिले को ई पी आर आई एस परियोजना के तहत इस तुरो द्वारा चाइनित नहीं किया गया है तो कौन सा बहे मद्द प्रदेश का जिला है बताइए इंद क्या है इसका राइट आणसर अंज्डवर यानि कि विकल्प नमबर एक राइट आंसर होगा इंदोर अंगला क्वोश्चन है पर कि निम्लिकित मेंसे कौन सा मद्द प्रदेश का जी आई टेग उत्पाद नहीं है तो कौन सा नहीं है question number 20 और आखरी question है पताए राइट आंसर क्या होगा क्या है इसका राइट आंसर दतिया और टीकमगर के बेल मेटल बेयर या मोलेलो मोलेला क्ले वर्क या रतलामी सेब या ज़ाबुआ कलकनात काला चिकन मीट तो निम्लिकित मेंसे कौन सा मद्द प्रदेश का जी आई टेग उत्पाद नहीं है तो आपका राइट आंसर है मो लेला के लिए वर्क आपका जो है राइट आंसर होगा विकल्प नंबर तीन विकल्प नंबर तीन आपका जो है राइट आंसर है तो दोस्तो एह वीज कॉस्चन थे सामान ग्यान से संबंदित M.B.J.L. परारी 2018 का ओल्ड पेपर था तो एह वीडियो आपके लिए क्यासा लगा कमेंट में जरू बताएं और ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं और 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 पर क्लिक करें ताकि आल वीडियो की नॉटिफिकेशन आप कहां तक पहुँचे और जादा से जादा वीडियो को सेर करें और वीडियो को लाइक करना न भूलें M.B.J.L. परारी बारसब ग्रूप से जुणने के लिए आप 98, 96, 92, 91 इस नंबर पर जो है बारसब में जुड़ें जहां पर हम जो वीडियो बनाते हैं उसकी जो पीडियाप फाइल होती है वह हम टेलिग्राम ग्रूप में आपके लिए उप लब्द कर देते हैं तो आप टेलिग्राम ग्रूप से अबस्त जुड़ें आप सर्च करें IAS Study वहां से आप हमारे टेलिग्राम ग्रूप को जुड़ें कर सकते हैं तो एह वीडियो आपके लिए कैसा लगा कमेंट में जरू बताएं आज की वीडियो में बस इतना ही जय हिन